उम्रेड तहसिल के ब्राम्हनी ग्राम में 17 जन्वरी 2022 को सांसुतिक कारेकरम की याड में अश्लिल डान्स हंगामा मामले में वीडियो फारल हुआ था इस मामले में उम्रेड पुलिस ने आयोजग ब्राम्हनी ग्राम निवासी तिन आरोपियों को गिरफतार किया था अब इस मामले में 13 आरोपि गिरफतार हो चुके है जिन में से गाउ का उपसरपन 6 मुख्य आरोपि है उम्रेड अश्लिल डान्स मामले को नाकपूर ग्रामिन पुलिस अधिक शक विजय कुमार मगर ने गंभिरता से लिया है इस प्रकरण में आयोजक समित कुल 16 आरोपियों पर मामले दर्ज है जिन में से 13 आरोपियों को पुलिस ने गिरफतार किया इस मामले में उम्रेड पुलिस थाने की निरिक्षक येश्वन्त सोल से द्वारा लापरवाई बरतने से उनका तबारला किया गया और उनके बदले प्रमोद घूंगे को जिम्वेदारी सोपी गई है इस मामले में पुलिस ने मुख्य आरोपि ब्रामनी गाउ के ही उपसर पंच को गिरफतार किया है 17 जन्वरी को उम्रेट तहसिल के ब्रामनी गाउ में दान संगामा नामक सांस्कृतिक करेक्रम का आयोजन किया गया था जिसमें शामिल कलाकारों ने अशलिलता की हत पार कर दी थी और इसका विडियो वाइरल हुआ था इस मामले में गिरफतार आयोजक मंगेश को पाच फरवरी तक न्याई खिरासत में भेजा गया है मंगेश पाटिल एलेक्स जूली के हंगा में इस ग्रूप का संचालक है उम्रेट पुलिस ने उपसर पंच रिते शामबोने को गिरफतार कर उनके पास से ग्राहकों के हाथ पर मारे गाय स्टैंप भी जब तक किये गए है गुण्या मध निश्पणन आरोपी, आमचा रिक्वर्ड वरती सोड़ा रोपी निश्पणने सालेले तापे की पेर आरोपी नाटक करनाता लील गाले कालज एक नवीन आरूपया में आटक के लेला है तो गावचा उपसरपंच आ है आणी आमाला से निश्पणना जालेले एक जे में आयोजक होते कारक्रमाची ता पेकिस तो उपसरपंच हादेकिल मुख्या आयोजक होता आणी गुड्यामदिल जे वापर लेले स्टांप अस अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूद होने चीए जो देता है फ्लाइविल एविएशन अकाड़मी एक ऐसा इंस्टिटूट है जहां पर एरलाइन एर्पोर्ट हॉस्पिटालिटी और टूरिजम मैनेजमेंट साथ ही यहां कैंपस इंटर्व्यू, गाइदेंस बाइंडस्ट्री एक्सपर्ट, प्राक्टिकल ट्रेनिंग अट एर्पोर्ट, एक्सपर्ट फैकल्टी, परसनल ग्रूमिंग जैसे कई सारे बनेफिट्स आप पास सकने हैं Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy, gives you a degree or diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gali Nagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank Nagpur.